दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे बिहार SSC एग्जाम सिलेबस की। संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा cgl एग्जाम का सिलेबस पूरे डिटेल्स में आप लोगों को बताएंगे। साथ ही यह भी बताएंगे किस विषय से कितना क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन-कौन टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। बिहार SSC एग्जाम में कुछ ऐसे टॉपिक है जिससे सात से आठ क्वेश्चन तक पूछा जाता है। अगर आप एक टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर लेते हैं तो एग्जाम में आपका सात से आठ क्वेश्चन तक बन जाएगा। तो उस टॉपिक के बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए आपको कौन-कौन सा बुक पढ़ना है, निगेटिव मार्किंग कितना है, कट ऑफ मार्क्स। इससे पहले 2014 में vacancy आई थी, 2014 एग्जाम का कितना कट ऑफ गया था इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है, इसमें कितना एग्जाम होता है, ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को देंगे। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देख लीजिए, आपका सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए सबसे पहले ऑफिशियल सिलेबस देख लीजिए। यह बिहार SSC एग्जाम का ऑफिशियल सिलेबस है। बिहार SSC एग्जाम में सिलेक्शन का प्रोसेस दो चरणों में है। प्रथम चरण है प्रारंभिक परीक्षा पीटी एग्जाम, दूसरा चरण है मुख्य परीक्षा मेंस एग्जाम। सबसे पहले आपको पीटी एग्जाम देना है। पीटी एग्जाम आप पास कर जाते हैं तो इसके बाद मेंस एग्जाम ली जाएगी। मेरिट लिस्ट जो बनेगा मेंस एग्जाम में मार्क्स के अनुसार, पीटी एग्जाम एवं मेंस एग्जाम दोनों का सिलेबस सेम ही है। पीटी एग्जाम में भी डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, मेंस एग्जाम में भी डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। सबसे पहले पीटी एग्जाम के बारे में समझ लीजिए, इसके बाद बात करेंगे मेंस एग्जाम की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑफिशियल सिलेबस में लिखा हुआ है, उपर्युक्त सभी पदों के लिए लिखित परीक्षा दो चरणों में ली जाएगी। सबसे पहले पीटी एग्जाम का जिक्र है यहाँ पर। प्रारंभिक परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा में एक सामान्य ज्ञान प्रारंभिक का होगा जिसके निम्नांकित विषय होंगे। तीन यहाँ पर सेक्शन है। पहला जीके सेक्शन हो गया, सामान्य अध्ययन, प्रश्नों की संख्या पचास होगी। तो जीके सेक्शन में यहाँ पर आ गया चार subject, history, polity, geography, economics और बिहार जीके से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा सेक्शन यहाँ पर मैथ्स साइंस हो गया, तो साइंस यहाँ पर सामान्य विज्ञान एवं गणित प्रश्नों की संख्या पचास होगी। तो पच्चीस क्वेश्चन मैथ से पूछा जाता है और पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पर साइंस से पूछा जाता है। पच्चीस में यहाँ पर साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी शामिल हो गया और पचास क्वेश्चन यहाँ पर रीजनिंग सेक्शन हो गया, मानसिक क्षमता जांच, प्रश्नों की संख्या पचास होगी। तो इस तरह से मिलाकर यहाँ पर टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। और यहाँ पर सेक्शन वाइज भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर मिक्स भी पूछा जाता है। 2014 एग्जाम में सेक्शन वाइज अलग-अलग करके पूछा गया था और इसके बाद बिहार SSC इंटर लेवल का जो एग्जाम लिया गया है 2018 में, उसमें मिक्स करके डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा गया था। तो यह बिहार SSC पर डिपेंड करता है, हो सकता है कि सेक्शन वाइज भी पूछे, नहीं तो मिक्स करके भी पूछा जा सकता है। इसके बाद है यहाँ पर प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पिक होंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम लिया जाएगा, ओएमआर सीट पर एग्जाम लिया जाएगा ऑफलाइन ही। बिहार SSC अपने नियमावली में संशोधन कर दिया है 2018 में, ऑनलाइन भी एग्जाम ले सकते हैं, लेकिन इसका एग्जाम ऑफलाइन ही ओएमआर सीट पर ही लिया जाएगा। इसके बाद है प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक निर्धारित है। टोटल जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा डेढ़ सौ, एक क्वेश्चन है चार मार्क्स का, यानी टोटल छः सौ अंकों की परीक्षा होगी। लेकिन आपको यहाँ पर जो समझना है क्वेश्चन से ही सिंपल सा समझिएगा तो बेस्ट रहेगा। एक क्वेश्चन हो गया चार अंक का, और तथा प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक की कटौती होगी, यानी one by four negative marking है। अगर एक क्वेश्चन सही होता है तो आपको चार अंक मिलेगा, अगर वह क्वेश्चन गलत हो जाता है तो जो आपका सही है उसमें से एक अंक की कटौती की जाएगी, तो यानी one by four negative marking है। अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक आपका सही क्वेश्चन का मार्क्स कट हो जाएगा। सिंपल सा आपको ये समझना है। इसके बाद है परीक्षा की अवधि दो घंटा पंद्रह मिनट की होगी, तो यहाँ पर दो घंटा पंद्रह मिनट का दिया गया है समय। और प्रारंभिक परीक्षा में भाषा का माध्यम हिंदी अंग्रेजी होगा। अगर क्वेश्चन पेपर में किसी भी प्रकार का मिस्टेक रहता है तो उस कंडीशन में अंग्रेजी का ही मान्य होगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन का लैंग्वेज हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों में दिया जाता है। अब यहाँ पर विषयवार देख लीजिए। पीटी एग्जाम देने जाइएगा तो पुस्तक सहित पीटी एग्जाम ली जाती है, लेकिन आपको पुस्तक ले जाने से कोई भी फायदा नहीं मिलेगा। पुस्तक जो आपको ले जाना है एनसीईआरटी या फिर बिहार बोर्ड का होना चाहिए, और एक ही आप कोई बुक ले जा सकते हैं प्रत्येक सेक्शन से यहाँ पर, तो इस कारण से आपको बुक से कोई फायदा नहीं मिलेगा। आप सोचिएगा कि यहाँ पर गाइड लेकर जाएंगे लूसेंट या एसपीडी का ये सब बुक, तो वहाँ पर नहीं ले जाने दिया जाएगा। तो बेस्ट यही रहेगा कि आपको एग्जाम में बुक लेकर नहीं जाना है, उससे आपको कुछ भी यहाँ पर फायदा नहीं होने वाला है। इसके बाद है सिलेबस। तो प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस निम्न प्रकार से है। सबसे पहले यहाँ पर खंड का सामान्य अध्ययन है, अगर आप इसको पूरा पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पर है, इसमें प्रश्नों का उद्देश्य अभ्यर्थी के आसपास के वातावरण की सामान्य जानकारी तथा समाज में उनके अनुप्रयोग के संबंध में उनकी योग्यता का जांच करना होगा। वर्तमान घटनाओं और दिन प्रतिदिन की घटनाओं के सूक्ष्म अवलोकन तथा उनके प्रति वैज्ञानिक दृष्टिकोण जैसे मामलों की जानकारी संबंधी ऐसे प्रश्न भी शामिल किए जाएंगे, जिनके बारे में जानकारी रखने की किसी भी शिक्षित व्यक्ति से उपेक्षा की जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन करेंट अफेयर्स न्यूज से रिलेटेड भी आपसे पूछा जा सकता है कि शिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है। और इसमें बिहार, भारत, उनके पड़ोसी देशों के संबंध में विशेष रूप से यथासंभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है समसामयिक विषय, करेंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ पर विषय शामिल किया गया है वैज्ञानिक प्रकृति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल, खिलाड़ी, महत्वपूर्ण घटनाएं। बिहार SSC का सबसे जो फेवरेट टॉपिक है बुक एवं राइटर। बुक एवं राइटर टॉपिक से सात से आठ क्वेश्चन तक पूछा जाता है। और इसमें आप ये आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा टफ पूछा जाता है, ज़्यादातर हाईलाइट ही क्वेश्चन पूछा जाता है। सात में से अगर आप थोड़ा बहुत याद किए हैं बुक तो पाँच तक आप बना सकते हैं आराम से। जैसे doctor A P J Abdul Kalam से रिलेटेड पूछा जाता है क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। और एक और टॉपिक यहाँ पर फेवरेट हो गया मुद्रा, मुद्रा और इसके बाद राजधानी से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये सब टॉपिक आपको देख कर जाना है। और पिछली बार एग्जाम में बुक एवं राइटर से रिलेटेड सात क्वेश्चन तक पूछ दिया गया था। इसके बाद एक और फेवरेट टॉपिक है बिहार पंचायती राज। बिहार पंचायती राज से रिलेटेड पिछली बार 2014 एग्जाम में आठ क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें से मुखिया का चुनाव से रिलेटेड कि मुखिया बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितना चाहिए, इसी तरह से उप मुखिया अपना इस्तीफा किसे दे सकता है, पंचायत समिति, इस तरह के टॉपिक से आठ क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर ऐसे टॉपिक अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आप एग्जाम में आठ आठ क्वेश्चन बना लीजिएगा। यहाँ पर दिया हुआ भी है सिलेबस के बारे में, यहाँ पर देख लीजिए। भारत और उसके पड़ोसी देश, पड़ोसी देशों का इतिहास, भारत का इतिहास, संस्कृति, भूगोल, आर्थिक परिदृश्य, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि तथा प्राकृतिक संस्थाओं की प्रमुख विशेषताएं, भारत का संविधान, राज व्यवस्था, देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज। यहाँ पर पंचायती राज शामिल किया गया है तो बिहार पंचायती राज ही यहाँ पर दे दिया गया था, आठ क्वेश्चन पूछ दिया गया था। सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजना, राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार का योगदान। तो इस तरह से यहाँ पर जीके सेक्शन का यह टॉपिक हो गया। इसके बाद है सामान्य विज्ञान एवं गणित। तो गणित में आपको सिंपल सा ये समझना है कि इसमें अंक गणित से क्वेश्चन पूछा जाएगा। एडवांस मैथ, एडवांस मैथ यानी त्रिकोणमिति, ज्यामिति, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। एरिथमेटिक आपको सभी टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर लेना। यहाँ पर कुछ टॉपिक नहीं भी दिया हुआ है फिर भी पूछा जाता है, जैसे हो गया परमुटेशन कॉम्बिनेशन, नहीं दिया हुआ है फिर भी पूछा जाता है। सांख्यिकी के बारे में भी नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रायिकता से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सांख्यिकी प्रायिकता को अच्छे तरीके से क्लियर कर लेना है, दो तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल सकता है। और 2017 Bihar SSC inter level exam में परमुटेशन एवं कॉम्बिनेशन से भी क्वेश्चन पूछ दिया गया था। और बिहार के एग्जाम में पूछा जाता है, बीपीएससी पीटी का अगर आप मैथ का क्वेश्चन देखिएगा तो कई बार पूछा गया है, तो इसलिए आपको परमुटेशन कॉम्बिनेशन भी टॉपिक को क्लियर कर लेना है। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, नॉर्मल ही पूछा जाता है क्वेश्चन इससे रिलेटेड भी। तो यहाँ पर समान विज्ञान हो गया, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान और भूगोल यहाँ पर शामिल किया गया है। गणित में तो गणित में यहाँ पर संख्या पद्धति का टॉपिक है। संख्या पद्धति से संबंधित प्रश्न, पूर्ण संख्याओं का अभिकलन, दशमलव और भिन्न संख्याओं के बीच का परस्पर संबंध, मूलभूत अंक गणित, गणितीय संक्रियाएं, प्रतिशत अनुपात तथा समानुपात, औसत ब्याज तथा और लाभ हानि। मैथ में आपको एक और टॉपिक अच्छे से क्लियर कर लेना है। तीन से चार क्वेश्चन तक अभाज्य संख्या से रिलेटेड पूछा जाता है। अभी 25 दिसंबर 2020 को Bihar SSC inter level mains का एग्जाम लिया गया था, तो तीन से चार क्वेश्चन सिर्फ अभाज्य संख्या से ही पूछ दिया गया था। एक सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा गया था कि दो संख्याओं का गुणनफल सैंतीस है, तो इसमें पूछा जा रहा था कि उनके अंतर का वर्गमूल क्या होगा। तो अभाज्य संख्या से रिलेटेड था, सैंतीस अभाज्य संख्या है तो दो संख्याओं का गुणनफल तो सैंतीस गुण एक, इस तरह से पूछा गया था। और दोनों का अंतर का वर्गमूल यानी सैंतीस में से एक घटाइएगा तो छत्तीस होगा, तो अंतर का वर्गमूल तो छत्तीस का वर्गमूल सिक्स होता है। तो अगर आप अभाज्य संख्या अच्छे तरीके से कंप्लीट किए हुए हैं, सौ तक अगर आपको याद है तो आसानी से बना लीजिएगा, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ेगा तभी यह क्वेश्चन बन पाएगा। तो अभाज्य संख्या से तीन से चार क्वेश्चन तक पूछा जाता है, तो इसको आपको अच्छे से क्लियर कर लेना है। और हम आप लोगों को जो तैयारी कराएंगे तो बिहार SSC में जिस अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछा जाता है उसी अकॉर्डिंग तैयारी कराएंगे, जिससे आप एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन बना पाए। अब यहाँ पर रीजनिंग का टॉपिक है, तो रीजनिंग में आपको कुछ नहीं करना है। रीजनिंग में बीस से पच्चीस टॉपिक है, सभी टॉपिक को पढ़ लेना। यहाँ पर कुछ टॉपिक का नाम नहीं भी दिया हुआ है, उन सभी टॉपिक को भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉपिक का नाम, सभी टॉपिक का नाम दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है अधिक आवेदन प्राप्त होने पर प्रारंभिक परीक्षा एक से अधिक चरणों में आयोजित की जा सकती है और विभिन्न चरणों में परीक्षा आयोजित किए जाने की स्थिति में परीक्षा परिणाम सामान्यीकरण की प्रक्रिया अपनाते हुए तैयार की जाएगी। तो बिहार SSC के एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन भी किया जाता है। अगर एक से अधिक शिफ्ट में एग्जाम लिया जाएगा तो नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा और फॉर्म अधिक फिलअप होता है तो इस कारण से इसमें नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा।
सबसे पहले आपको फॉर्म फिलअप करना है। फॉर्म फिलअप करने के बाद एग्जाम तीन से चार महीने में ली जाएगी और इसके बाद पीटी एग्जाम का जो रिजल्ट दिया जाता है तो vacancy का पाँच गुना, अगर मान लीजिए यहाँ पर 2000 vacancy है तो 2000 का पाँच गुना अभ्यर्थी को मेंस एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। अब मेंस एग्जाम के लिए आपको दोबारा से फॉर्म भी फिलअप करना है। इसके बारे में यहाँ पर है, मुख्य परीक्षा है तो अलग से विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। तो मेंस एग्जाम में जो भी दस हज़ार कैंडिडेट यहाँ पर पास किए उसका मेंस एग्जाम लिया जाएगा और मेंस एग्जाम होने के बाद vacancy का दो से ढाई गुना अभ्यर्थी को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाता है। काउंसलिंग यानी एक तरह से आप कह सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है। सभी डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। अब जितना भी vacancy है उस अकॉर्डिंग कैंडिडेट का यहाँ पर फाइनल रिजल्ट दिया जाता है। मेंस एग्जाम के बारे में भी थोड़ा सा समझ लीजिए। मेंस एग्जाम में दो पेपर है। पहला पेपर है समान हिंदी का, दूसरा पेपर है समान अध्ययन। समान अध्ययन का जो पेपर है पीटी के अकॉर्डिंग ही है। पीटी में डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाता है तो सेम उसी अकॉर्डिंग उसमें भी पूछा जाएगा। पहला पेपर हिंदी है, हिंदी सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा हिंदी से और हिंदी सिर्फ क्वालिफाई है। पीटी में हिंदी से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। मेंस एग्जाम में हिंदी से पूछा जाएगा, हिंदी में सिर्फ आपको तीस प्रतिशत मार्क्स लाना है। और दूसरा पेपर होता है समान अध्ययन, यानी आप कह सकते हैं जीके का, इसमें भी पचास क्वेश्चन रीजनिंग से पच्चीस मैथ पच्चीस साइंस और पचास क्वेश्चन जीके से, इस तरह से मिलाकर डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब आपका जो मेरिट लिस्ट बनेगा, यह जो दूसरा पेपर है समान अध्ययन का, इसमें मार्क्स के अकॉर्डिंग आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। पीटी एग्जाम का मार्क्स एवं हिंदी का मार्क्स मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ता है, तो मेंस एग्जाम में समान अध्ययन के अकॉर्डिंग आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा। अब यहाँ पर एक और डाउट होगा कि 2014 एग्जाम में कितना कट ऑफ गया था, तो ऑफिशियल कट ऑफ जारी नहीं किया गया था, लेकिन जो कैंडिडेट का रिजल्ट हुआ था उसके अकॉर्डिंग जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ गया था 128 से लेकर 130, यानी डेढ़ सौ में से 128 से 130 क्वेश्चन बनाने पर रिजल्ट हुआ था, उसके अकॉर्डिंग गया था। तो यहाँ पर आप लोगों को लग रहा होगा कि डेढ़ सौ में से 130 बनाने पर रिजल्ट होगा, बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ है। तो 2014 एग्जाम में बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया था। अगर आप अच्छी तैयारी किए हैं तो 50 में से अड़तालीस अड़तालीस क्वेश्चन तक आप रीजनिंग से बना सकते हैं। एक दो क्वेश्चन हो सकता है गलत हो जाए। मैथ बिल्कुल नॉर्मल पूछा जाता है, 25 में से 25 बना सकते हैं। और साइंस भी नॉर्मल ही पूछा गया था, 25 में से आप 17-18 तक बना सकते हैं। जीके है 50 में से आप 30 तक बना सकते हैं। इस कारण से इतना हाई कट ऑफ गया था, क्वेश्चन भी नॉर्मल पूछा गया था। अब इस बार की बात करें तो यह 2014 का क्वेश्चन है और अभी 2021 एग्जाम में क्वेश्चन अच्छे लेवल का ही पूछा जाएगा। तो इस कारण से अगर आप 80 प्रतिशत यानी 120 क्वेश्चन बना लेते हैं तो आपका रिजल्ट इसमें हो जाएगा। अगर आसान क्वेश्चन पूछा जाता है तो सभी के लिए आसान रहेगा, कट ऑफ भी हाई जाएगा। अगर थोड़ा टफ लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो 115 से 120 क्वेश्चन बनाने पर आपका रिजल्ट हो जाएगा। और हम आप लोगों को अच्छे तरीके से तैयारी भी कराएंगे, जिस अकॉर्डिंग बिहार SSC एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है उसी अकॉर्डिंग करवाएंगे। अब यहाँ से पूरे डिटेल सिलेबस का टॉपिक देख लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। सबसे पहले यहाँ पर जीके सेक्शन का टॉपिक दिया हुआ है, इसके बाद यहाँ पर मैथमेटिक्स का टॉपिक है, मैथ का हो गया टॉपिक, और मैथ में इसमें कुछ टॉपिक नहीं भी दिया हुआ है, फिर भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इससे रिलेटेड हम आप लोगों को वीडियो भी प्रोवाइड करवाएंगे। इसके बाद यहाँ पर रीजनिंग का टॉपिक है, तो रीजनिंग का यहाँ पर टोटल सोलह टॉपिक का नाम है, तो इसको आपको अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लेना, इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसके अलावा भी अगर कोई टॉपिक है तो उसको भी आपको अच्छे तरीके से देख लेना, जैसे वाटर इमेज और मिरर इमेज, इसमें नहीं दिया हुआ है फिर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है वाटर इमेज मिरर इमेज से रिलेटेड। तो रीजनिंग में जितने भी टॉपिक है सभी टॉपिक को आप क्लियर कर लीजिए। अब बात करते हैं एग्जाम में सिलेक्शन के लिए आपको बुक कौन कौन सा पढ़ना है। सबसे पहले बात करते हैं जीके की। तो जीके में यहाँ पर पचास क्वेश्चन है और पच्चीस क्वेश्चन साइंस है, टोटल पचहत्तर क्वेश्चन है। और इसके लिए जो आपको बुक पढ़ना है सभी पचहत्तर क्वेश्चन जो पूछा जाएगा लूसेंट जीके बुक से ही। लूसेंट जीके बुक पर्याप्त है, इसमें साइंस भी दिया हुआ है, साइंस के लिए आपको कोई अलग से बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। लूसेंट का सामान्य विज्ञान का भी बुक आता है, लूसेंट जनरल साइंस, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन आपको इतने पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लूसेंट जीके बुक में भी साइंस दिया हुआ है, अलग अलग से फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का दिया हुआ है, उसी को आपको कंप्लीट करना है। पचहत्तर क्वेश्चन यहाँ पर हो गया जीके सेक्शन से, साइंस मिलाकर पचास क्वेश्चन जीके है और पच्चीस क्वेश्चन साइंस है। पचहत्तर क्वेश्चन जो आपका कंप्लीट हो जाएगा लूसेंट जीके बुक से ही। साथ में आप एक और बुक ले लीजिए एसपीडी रेलवे जीके, एसपीडी का रेलवे समान अध्ययन। इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि इसमें पॉइंट वे बना कर दिया हुआ है, तो याद करने में आपको बहुत बढ़िया रहेगा। एसपीडी जीके बुक से, एसपीडी जीके बुक से आपको याद करना है और लूसेंट जीके बुक में साथ में आपको पढ़ते चलना है उसी टॉपिक से रिलेटेड। दो बुक हो गया यहाँ पर आपको पचहत्तर क्वेश्चन इसी से बन जाएगा। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर रीजनिंग की। तो रीजनिंग के लिए पचास क्वेश्चन है, तो इसके लिए आप लूसेंट का रीजनिंग का बुक ले लीजिए। लूसेंट का रीजनिंग का भी बुक मार्केट में उपलब्ध है, तो लूसेंट का ही रीजनिंग का बुक ले लीजिए, या फिर किसी और पब्लिकेशन का, या फिर आप यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं, टॉपिक वाइज पढ़ लीजिएगा। पचास क्वेश्चन यहाँ पर हो गया। पच्चीस क्वेश्चन इसके बाद मैथ का है, तो मैथ के लिए आप आर एस अग्रवाल का मैथ का बुक ले लीजिए। इसमें एडवांस मैथ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, एरिथमेटिक ही पूछा जाएगा। एडवांस मैथ यानी त्रिकोणमिति, ज्यामिति, इन सभी से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, अंक गणित से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आर एस अग्रवाल का मैथ का बुक ले लीजिए। अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तो एक सौ बीस प्लस क्वेश्चन बना लीजिएगा और इतना बनाने पर आपका रिजल्ट आसानी से हो जाएगा। और हम भी आप लोगों को तैयारी करवाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जुड़ जाइए।